किसान भाइयों, अगर आप लोग अपने खेतों में खाद डालते हैं लेकिन उसका रिजल्ट आप लोगों को बेहतर नहीं मिलता है, या आप लोगों की जो फसलें हैं उसमें जो टिलरिंग होती है यह सही नहीं होती है, जड़ों में रोग लग जाता है, मिट्टी पानी नहीं सोखती है, इत्यादि प्रकार की अगर समस्याएं हैं तो अब आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आज हम एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में आप लोगों को बताने जा रहे हैं जो अगर आप लोग अपने खेतों में प्रयोग करते हैं तो आप लोग देखेंगे कि जो आपकी फसलें हैं यह काफ़ी हरी भरी हो जाती हैं और जो भी आप लोग खाद डालते हैं ऊपरी उसका भी आप लोगों को काफ़ी बेहतर रिजल्ट निकल करके सामने आता है। तो हमारे पास इस समय है टाटा रैली गोल्ड और ये जो है ये बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देता है। तो ये जो टाटा रैली गोल्ड है इसमें क्या-क्या पाए जाते हैं, इसको आप लोग कितनी मात्रा के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं, इसकी price क्या है और जब आप लोग इसको उपयोग करते हैं तो इसका जो बेनिफिट होता है ये क्या होता है, ये सारी डिटेल आप लोगों को देंगे इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं Dev Maurya और आप लोग देख रहे हैं स्मार्ट किसान यूट्यूब चैनल। अगर अभी तक आप लोग स्मार्ट किसान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन दबा दीजिए, जिससे आप लोगों को खेतीबाड़ी से संबंधित सही सटीक और व्यवहारिक जानकारी समय-समय पे मिलती रहे। आप लोग देख सकते हैं ये जो टाटा रैली गोल्ड है इसमें बहुत सारे तत्व पाए जाते हैं। तो जब आप लोग ये खरीदते हैं तो आप लोगों को सामान्यतः इस पर देखने को नहीं मिलता है, तो इस वजह से हम यहाँ पर नोट करके रखे हुए हैं कि ये जो टाटा रैली गोल्ड आता है इसमें क्या तत्व पाए जाते हैं और कितनी मात्रा में ये पाए जाते हैं। तो इसमें आप लोगों को मिल जाता है mycorrhiza तेईस दशमलव तीन परसेंट, humic acid अट्ठाईस दशमलव नौ परसेंट, sea weed एक्सट्रैक्ट जो होता है ये आप लोगों को अट्ठारह परसेंट मिलता है, एस्कॉर्बिक एसिड बारह दशमलव तीन परसेंट, अमीनो एसिड आठ दशमलव पाँच परसेंट, माइनो इनोसिटोल तीन दशमलव पाँच परसेंट, सर्फेक्टेंट जो होता है ये दो दशमलव पाँच परसेंट, थायमिन दो परसेंट, अल्फा टोकोफेरोल एक परसेंट। तो ये जो नौ प्रकार के तत्व हैं यह आप लोगों को टाटा रैली गोल्ड में मिलते हैं। तो आप लोगों को पता होगा कि जो mycorrhiza होता है यह एक ऐसा फफूंद है, जब आप लोग अपने खेतों में प्रयोग करते हैं तो यह आपकी जो पौधे की जड़ें होती हैं उनके आसपास चला जाता है और उन्हें जो रोग लगते हैं इनसे सुरक्षित रखता है। अब हम बात करते हैं इसके बेनिफिट की। अगर आप लोग अपने खेतों में प्रयोग करते हैं तो आप लोगों को क्या-क्या रिजल्ट देखने को मिलते हैं। ये जो टाटा रैली गोल्ड होता है इसमें आपको ह्यूमिक एसिड है, mycorrhiza है इत्यादि प्रकार के जो तत्व बताए हैं ये जो मिलते हैं, तो ये क्या करते हैं कि जो mycorrhiza होता है यह मुख्यतः आपकी जड़ों के आसपास चला जाता है। यह एक फफूंद होता है जो कि आपकी जो जड़ें होती हैं उनको सुरक्षित रखता है और जब आप लोग इसका उपयोग करते हैं तो जो आपकी जड़ें होती हैं यह ज़्यादा विकास करती हैं और जो आपके पोषक तत्व मिट्टी में मौजूद हैं वह उठा करके पौधों को आसानी से मिलता है और जो आपकी फसल है उसमें जो टिलरिंग होती है, जो कल्ले निकलते हैं यह ज़्यादा निकलते हैं और जो आपकी मिट्टी होती है उसमें पानी सोखने की क्षमता बढ़ती है।
और आपकी जो मिट्टी है ये जो हार्ड हो चुकी होती है उसको नर्म बनाने में काफ़ी सहयोग करता है। तो ये तो थे इसके बेनिफिट कि अगर आप लोग उपयोग करते हैं तो आप लोगों को इसके क्या रिजल्ट मिलते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि अगर आप लोग इसका उपयोग करने जा रहे हैं तो एक एकड़ में आप लोगों को कितनी मात्रा में प्रयोग करना चाहिए। देखिए, जो आपकी फसल होती है उसमें आप लोग इसको चार के जी का ये जो पाउच आता है यह एक एकड़ के लिए स्पेशल रहता है, तो आप लोग चार के जी प्रयोग कर सकते हैं। जैसे अगर आपकी बागवानी फसलें हैं तो जो इसकी मात्रा है आप छः के जी तक लेके जा सकते हैं। अब कई किसान भाइयों का ये प्रश्न होता है कि इन्हें हम किन-किन फसलों में प्रयोग कर सकते हैं। तो आपके पास चाहे आप लोग सब्जियों की खेती करते हों या बागवानी करते हों तो उसमें आप लोग प्रयोग कर सकते हैं। सामान्यतः जो मैं खेती कर रहा हूँ, एप्पल बेर की खेती कर रहा हूँ, केले की खेती कर रहा हूँ, गन्ने की खेती करता हूँ, नींबू की खेती करता हूँ, गोभी है, पत्ता गोभी है, इत्यादि प्रकार की जो सब्जियों की खेती होती है सभी में मैं इसका प्रयोग करता हूँ। तो जो रिजल्ट होता है ये बेहतर देखने को मिलते हैं और आप लोग भी सभी प्रकार की जो फसलें होती हैं उसमें प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन जब आप लोग सब्जियों में प्रयोग करें तो एक एकड़ में जो इसकी मात्रा रखें ये चार के जी से ज़्यादा ना हो। अब जो अगली बात आती है कि हम तो उपयोग किए, लेकिन ये जो प्रोडक्ट है मार्केट में आप लोगों को कितने का मिलता है, तो आप लोगों को बताते चले कि अगर आप लोग मार्केट में इसे ख़रीदने जाते हैं तो यह तकरीबन आप लोगों को सात सौ रुपये में एक के जी ये जो डिब्बा है यह आप लोगों को मिल जाता है और यह एक एकड़ में ला करके आप प्रयोग कर सकते हैं और जो आपकी फसल है देखेंगे कि काफ़ी बेहतर रिजल्ट आप लोगों को देखने को मिलता है। तो ये वीडियो थी टाटा रैली गोल्ड के ऊपर। अगर आप लोगों को और भी किसी चीज़ के बारे में जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम उस पर भी वीडियो लेकर के आएंगे और डिटेल में आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देंगे। बाकी इस वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं आप लोगों से एक नई वीडियो में, तब तक के लिए चलते हैं। जय जवान जय किसान।